सदर प्रणाम, मैं हूं हिमांशु द्विवेदी और हमारी खास पेशकश ई-सार्थक संवाद में आपका स्वागत है। हमारे साथ मौजूद हैं बेहद खास शख्सियत। दरअसल भारतीय जनता पार्टी को अपनी पार्टी के नेताओं से इतर राजनीति में सक्रिय दो किरदारों में सर्वाधिक दिलचस्पी रहती है। इन दो किरदारों के मुंह से आवाज निकली नहीं कि समूची पार्टी हाथ पैर धोकर पीछे पड़ जाती है। ये दो किरदार हैं राहुल गांधी और दूसरे Digvijaya Singh, वो जिनके बिना न सिर्फ madhya pradesh की सियासत का जिक्र अधूरा है, बल्कि जो राष्ट्रीय स्तर पर congress के थिंक टैंक की भूमिका का भी निर्वहन करते हैं। वह Digvijaya Singh आज हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में मौजूद है। समझने की कोशिश करेंगे कि congress का यह कद्दावर नेता जो madhya pradesh की सत्ता को 10 साल तक संभालने के बाद अभी हाल ही में जब राज्यसभा में दोबारा पहुंचे तो जितनी जद्दोजहद इस राज्यसभा चुनाव के लिए हुई उतनी तो हमें कभी लोकसभा में भी देखने को नहीं मिलती। समझने की कोशिश करेंगे क्या कारण था कि यह राज्यसभा चुनाव इस कदर जटिल तौर पर देखने को आया। समझने की कोशिश उनसे यह भी करनी है कि 15 साल के संघर्ष के बाद जो congress की सरकार madhya pradesh में सत्ता में वापस आई, वह महज 15 महीने में ही दम क्यों तोड़ गई। जानना यह भी है कि राष्ट्रीय स्तर पर भी Digvijaya Singh एक बार फिर हमें किसी भूमिका में दिखेंगे कि अब केवल madhya pradesh की राजनीति में ही दिलचस्पी लेंगे। क्या है उनकी भविष्य की योजनाएं और क्या देख पाते हैं वो congress का भविष्य। तमाम सवाल है, समझने की कोशिश करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है Digvijaya Singh जी हमारे इस खास कार्यक्रम sartha samvad में। और जानने में सबसे पहले दिलचस्पी इस बात में है कि भाजपा को आपसे इतनी मोहब्बत क्यों है?
धन्यवाद हिमांशु। ऐसा है कि यदि उसे आप मोहब्बत की संज्ञा देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा,
जी,
क्योंकि निंदक नीरे राखिए आंगन कुटी छवाए। तो जब तक वो लोग मुझे गाली देते रहते हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि जब झूठे आरोप लगाते हैं और बेबुनियाद बात करते हैं तो मुझे थोड़ा बहुत बुरा तो लगता है, लेकिन 50 साल की राजनीति में तो मोटी चमड़ी हो गई तो फर्क पड़ता नहीं है।
लेकिन आपसे जानने का विषय यह है कि राजनीति में तमाम किरदार मौजूद हैं, तमाम अपने अपनी विचारधारा के लिए सक्रिय हैं, पर Digvijaya Singh कुछ बोलते नहीं हैं, पूरी की पूरी भाजपा पीछे पड़ जाती है। पिछले 15 दिन के अंदर भी 3 एफआईआर कराने की कोशिश Digvijaya Singh के संदर्भ में हो चुकी है। Digvijaya Singh सोचते तो होंगे, 50 साल की राजनीति का अनुभव है, कि आखिर ऐसा है क्या आपके संदर्भ में जो भारतीय जनता पार्टी को आपका हर बयान, हर ट्वीट इतना ज्यादा बेचैन कर जाता है?
भारतीय जनता पार्टी सच्चाई का सामना नहीं करना चाहती और ना करना चाहती।
जी।
वो लोगों को गुमराह करने में बहुत अनुभवी है और गुमराह करना ही उनकी राजनीतिक जो, जो रणनीति है उसका एक मुख्य अंग है।
जी। जी।
जब तक वो गुमराह लोगों को नहीं करेंगे, सच्चाई से लोगों को अलग रखेंगे तो ही उनकी दुकान चलती है। यदि सच्चाई सामने आ गई तो वो उनकी जो कली है वो खुल जाती है। इसलिए मुझसे नाराज रहते हैं क्योंकि मैं बिना तथ्यों के आधार पर कोई बात नहीं करता। और जब तथ्यों के आधार पर बात करता तो उसका जवाब देने के बजाय वो मुझे गाली देने लगते हैं। तो ठीक है, मुझे उसमें आपत्ति नहीं है, मैं तो अपने रास्ते पर हूं।
आप अपने रास्ते पर हैं, लेकिन congress क्या अपने रास्ते पर है? जिस congress पार्टी के पास सवा सौ साल से भी ज्यादा का, तकरीबन एक तो पैंतीस साल का इतिहास है, वो congress पार्टी आज राष्ट्रीय स्तर पर जिस हैसियत में दिखाई दे रही है और भारतीय जनता पार्टी को आप झूठी पार्टी करार दे रहे हैं, पर सफलता के शिखर पर तो भाजपा लगातार बढ़ रही है और बढ़ रही है, congress कहीं दिख नहीं रही है। कहां भटक गई congress?
हिमांशु जी, जब तक ईवीएम माता की कृपा इन पर रहेगी, इनको लोकसभा में चुनाव हराना आसान नहीं है। विधानसभा में जरूर ये उसमें ज्यादा हेर फेर नहीं कर पाते हैं, नहीं करते हैं और एज ए स्ट्रैटेजी नहीं करते हो शायद, इसलिए वहां नतीजे कुछ और होते हैं, लोकसभा में कुछ और होते हैं।
जी।
तो ये मैं तो शुरू से इस बात को कहता आया हूं और इस को इस दुनिया में जितने भी प्रजातांत्रिक देश हैं और विकसित प्रजातांत्रिक देश हैं, एक में भी ईवीएम मशीन का उपयोग होता ही नहीं है।
जी।
जिन्होंने उपयोग शुरू किया था उन्होंने उसे अलग कर दिया। तो ये देश में जब तक ईवीएम मशीन रहेगी, भारतीय जनता पार्टी और विशेषकर मोदी शाह के इस जुड़वा अस्तित्व को हम दूर नहीं कर सकते।
बड़ी ही खतरनाक किस्म की बात आप कह रहे हैं। कहीं आपने लोकसभा चुनाव के संदर्भ में है और प्रारंभ में मैं बातचीत भी राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में करना चाहता था, पर जो आरोप आप लगा रहे हैं तो आने वाले समय में जो 24 विधानसभा उपचुनाव होने हैं madhya pradesh में, उनके संदर्भ में आप निर्णय तो कमोबेश आपकी बात से पहले ही निकल रहा है। तैयार हैं आप उस हार के लिए?
मैं बात सुन लीजिए, मैंने आप शायद आप चूक गए इस बात को कि वो बहुत एक रणनीति के आधार पर ईवीएम मशीन का उपयोग करते हैं।
जी। जी।
लोकसभा में वो उपयोग करते हैं, विधानसभा में उसको ज्यादा एक्सपोज नहीं करते।
जी। जी।
तो इसलिए मैं तो अभी इस मांग करता, इसी इन उपचुनाव के लिए मांग करता हूं कि कोरोना का संकट चला हुआ है और उसमें ईवीएम मशीन पर बटन दबाना पड़ेगा।
जी।
इसलिए ईवीएम मशीन पर जब बटन दबाना पड़ेगा तो स्वाभाविक है कि उस संक्रामक रोग को फैलने की संभावनाएं रहती हैं। तो क्यों ना इन चुनाव को बैलेट पेपर से कराया जाए, बिहार का चुनाव भी बैलेट पेपर से कराया जाए।
बैलेट पेपर के संदर्भ में आप मांग कर रहे हैं, जो भाजपा की जीत है उसको आप ईवीएम मशीन के आधार पर बता रहे हैं, लेकिन वाकई Digvijaya Singh ये मानते हैं कि congress की स्थिति जनता के बीच में जमीनी स्तर पर खराब नहीं है, जो कुछ भी है वो इलेक्शन मैनेजमेंट है, बाकी नहीं तो congress मजबूत स्थिति में, ये बोध है आपका?
हिमांशु जी, पहली बात तो यह है कि congress पार्टी कोई काडर बेस्ड पार्टी नहीं है, ये मूवमेंट है।
जी।
और मूवमेंट ही इसको बनाए रखने का हमारे लीडरशिप का उद्देश्य है।
जी।
अब ठीक है, इसमें संगठन में हम लोगों की कमजोरी है, मैं इस बात को जानता हूं और समझता भी हूं और congress के सारे लोग समझते भी हैं।
जी।
इसको कैसे क्या किया जाए ये तो एक विषय अलग है।
जी।
लेकिन इतना जरूर है कि congress पार्टी ने जब जब हमारे राज्यों में हम लोगों ने चुनाव लड़ा हो, चाहे पंजाब का हो, चाहे madhya pradesh का हो, चाहे राजस्थान का हो, चाहे छत्तीसगढ़ का हो, चाहे झारखंड का हो, चाहे महाराष्ट्र का हो, इन्हें बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली।
जी। जी।
लेकिन देश में लोकसभा का चुनाव जब भी 2014 और 2019 का जो चुनाव हुआ है, ये पहले से बता देते हैं कि कितनी सीटें आने वाली हैं।
जी। जी।
और उसके बाद वो का वो रिजल्ट निकलता है। और यही नहीं है, अब कई ऐसे उदाहरण हैं। मैं तो एक बात कहता हूं आपको, रा, राघोगढ़ विधानसभा सीट हम सब हमेशा जीतते आए।
जी। जी।
और पांच महीने पहले वहां से congress पार्टी जीतती है लगभग पैंतालीस छियालीस हजार से।
जी।
और छह महीने में ऐसा कौन सा पहाड़ टूट गया कि वही सीट हम लोग हारते हैं छियालीस सत्तालीस हजार से।
जी।
खिलचीपुर, वहां से हम लोग जीतते हैं लगभग पैंतीस हजार से।
जी। जी।
और पांच महीने बाद हारते हैं पचपन हजार से। इंदौर का राहु, राहु में जीतू पटवारी जीतते हैं लगभग तेरह हजार से और हारते हैं बहत्तर हजार से।
जी।
तो आखिर ये कौन सा एक सुनामी आ जाता है चार पांच महीने में जिसकी वजह से इतना फर्क पड़ जाता है?
क्या Digvijaya Singh नहीं मानते हैं कि एक चुनाव था जिसमें एक तरफ नरेंद्र मोदी थे, दूसरी तरफ राहुल गांधी थे और देश का जनमानस नरेंद्र मोदी के साथ गया? ये एक सच्चाई है या मैनेजमेंट?
हिमांशु जी, मुझे भी पचास साल हो गए चुनाव लड़ते हुए और चुनाव लड़ाते हुए।
जी। जी। जी।
आ, मालूम पड़ जाता अगर इतना, इतनी नाराजी, इतनी नाराजी, इतनी नाराजी हम लोग खिलाफ है तो जनता गांव में नहीं घुसने देती, मोहल्ले में नहीं घुसने देती, लेकिन वो तो कहीं नजर आती नहीं है।
जी। जी। तो इस पैमाने पर भोपाल लोकसभा क्षेत्र के परिणाम को भी आप देखते हैं? भोपाल का लोकसभा का जो नतीजा है इसको आप हिंदू मुस्लिम ध्रुवीकरण के तौर पर देखते हैं या इलेक्शन मैनेजमेंट के तौर पर ही? क्योंकि ये एक अचंभे की बात है कि जो Digvijaya Singh एक विजन डॉक्यूमेंट के साथ आए थे जनता के बीच में, जिनके पास एक उत्कृष्ट विरासत भी थी अपने काम के संदर्भ में, जिनके पास पांच दशक का लंबा राजनीतिक अनुभव भी था, वो तमाम आरोपों से घिरी हुई प्रज्ञा ठाकुर के हाथों शिकस्त पा गए।
ना,
किस नतीजे पहुंचे Digvijaya Singh?
मैं केवल भोपाल सीट की बात नहीं कर रहा हूं मैं पूरे देश के उन सारे क्षेत्रों की काम बात कर रहा हूं जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती है।
जी। जी। जी।
और ये भी एक बात समझ लीजिए, जिन राज्यों में उनका इंटरेस्ट नहीं होता वहां नहीं होता है।
जी। जी।
पंजाब में उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि पंजाब में अकाली दल को वो चाहते नहीं थे।
जी।
ऐसे अनेक उदाहरण हैं। लेकिन जिन राज्यों में उनका सीधा कन्फ्रंटेशन congress पार्टी से है,
जी,
वहां ये ईवीएम का खेल होता है। मैं तो कन्विंस्ड हूं और सोच विचार के अपने पूरे तरीके से विश्वास के साथ मैं ये आरोप लगा रहा हूं। मैं इस तरह के झूठे सच्चे आरोप लगाने का मैं आ, मेरी आदत नहीं है।
अच्छा, मैं एक बात जानना चाहूंगा दिग्विजय जी आपसे कि अमित शाह नरेंद्र मोदी के दौर की आपने बात कही, इलेक्शन मैनेजमेंट ईवीएम के संदर्भ में आपने बात कही, पर नरेंद्र मोदी और अमित शाह एक हकीकत हैं। क्या congress का मौजूदा नेतृत्व, मौजूदा तौर तरीका, इनका मुकाबला करने के लिए आपको पर्याप्त सक्षम दिखाई दे रहा है या किसी बदलाव की अपेक्षा Digvijaya Singh महसूस करते हैं?
congress पार्टी पूरी तरह सक्षम है और जिस प्रकार से इन्होंने पूरे छह साल में झूठ को सच और सच को झूठ करने का इन्होंने अभियान चलाया हुआ है, आप देख सकते हैं कितने ही उदाहरण है।
जी।
मैं उनको उदाहरण का मैं देकर अपना समय बर्बाद नहीं करूंगा, लेकिन आप भी इससे परिचित हैं और हम दुनिया इससे परिचित है कि कितना ये जुमलाबाजी करते हैं, कितना असत्य ये अपने तथ्य रखते हैं। और ऐसा प्रधानमंत्री भी हमने नहीं देखा जिसको इतिहास, भूगोल और आंकड़ों का भी उसका पूरा ख्याल नहीं रहता है।
जी। जी।
अब आप समझ लीजिए कि वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे कह रहे हैं कि 600 करोड़ जनता भारत की, उन्होंने मुझे चुनाव जिताया। अब बताइए क्या किया जाए ऐसे प्रधानमंत्री जी।
जी, ऐसे प्रधानमंत्री का क्या किया जाए ये आप कह रहे हैं, लेकिन जो नरेंद्र मोदी की दूसरी पारी है, इसमें जिन विचारों को लेकर भारतीय जनता पार्टी बात करती थी या पहले जनसंघ बात करती थी, उस एजेंडे को क्रियान्वित करते हुए दिख रहे हैं। चाहे वह धारा 370 के संदर्भ में था, चाहे तीन तलाक के संदर्भ में था, चाहे राम मंदिर के संदर्भ में था। क्या महसूस कर रहे हैं Digvijaya Singh, किस दिशा में ले जा रही है भाजपा देश को?
मैं एक बात तो इनकी मानता हूं कि जिस उद्देश्य से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, जनसंघ का और भारतीय जनता पार्टी का आ, उनका एजेंडा है, उससे वो अलग नहीं होते हैं।
जी। जी।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन इसीलिए हुआ था ताकि हिंदू राष्ट्र की भावनाओं को वे पूरे देश में लागू करें और उसके बाद हिंदू मुसलमानों में बांट कर अपनी राजनीति करें।
जी।
और यही उद्देश्य के साथ अंग्रेजों का इन्होंने साथ दिया आजादी के पहले, और वही डिवाइड एंड रूल पॉलिसी जो अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद शुरू की थी, उसी को इन्होंने आगे बढ़ाया।
जी। जी।
क्या कारण है कि एमआईएम के साथ इनका गुप्त समझौता रहता है।
जी।
कई ऐसे उदाहरण हैं जहां इनके कैंडिडेट एमआईएम के इसलिए खड़े किए जाते हैं ताकि हिंदू मुसलमान पोलराइजेशन हो जाए।
जी।
क्या कारण है कि ऐन वक्त पर एमआईएम और कुछ ऐसे लोग जो कि हिंदुओं को भड़काने वाले ऐसे भाषण क्यों दे देते हैं? क्या कारण है कि जो कुछ ऐसे चैनल हैं वो पता नहीं कौन से मौलानाओं को टोपी और दाढ़ी वालों को बैठा देते हैं।
जी।
पाकिस्तान पे पता नहीं कौन से ऐसे एक्सपर्ट्स होते हैं जो बैठाकर गाली भी खाते हैं और गाली खाने के बाद फिर वापस चैनल पे आ जाते हैं।
जी। जी।
तो ऐसे महान जो मौलाना लोग हैं, इनका क्या है, कितना इनको पर आवर कितना पैसा दिया जाता है, इस सब पर भी थोड़ा खोज करिए।
इस पर भी खोज करिए, आपका कहना है। लेकिन एक बात मैं समझ नहीं पाता हूं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस को लेकर Digvijaya Singh को इतनी नाराजगी क्यों रहती है? एक राष्ट्रवादी संगठन जो देश की भलाई चाहता है, देश के लिए सेवा कार्य करता है, देश के लिए समर्पित है, अपनी हर बात में इस राष्ट्र की स्तुति करता है, उससे इतनी परेशानी क्यों रहती है आपको?
मुझे इनके केवल एक बिंदु पर परेशानी है। ये देश की विविधता में एकता है।
जी।
इस देश में धर्म, संप्रदाय, जाति, परंपराओं में इतना I would say इनसे विविधता है।
जी।
उस देश में इस प्रकार के हिंदू, मुसलमान और सिख, ईसाइयों को बांटकर इस देश पर राज नहीं किया जा सकता। ये एक बुनियादी फर्क है हमारे सनातनी परंपराओं में और इनके सावरकर जी के हिंदुत्व में।
जी।
और यही यही मेरा एकमात्र विरोध इनसे है, बाकी चीजों से मेरा इनका कोई विरोध नहीं।
बाकी चीजों से आपका विरोध नहीं है। सनातन धर्म की अगर बात करें तो निजी तौर पर जिंदगी में जितना मेरी जानकारी है, आप जैसा व्यक्ति मिलना मुश्किल है जो एकादशी का व्रत रखता है, कोई ऐसा पूजा पाठ जो करता नहीं है, निजी तौर पर उपवास, नर्मदा परिक्रमा जैसी यात्राएं, वो सारी मिसाल है। पर क्या आप इस सत्य से इंकार करेंगे कि देश के जनमानस के बीच में Digvijaya Singh एक हिंदू विरोधी नेता या मुस्लिम परस्त नेता के रूप में स्थापित कर दिए गए हैं या हो गए हैं? किसकी चूक मानते हैं या किसकी सफलता मानते हैं ये Digvijaya Singh?
हिमांशु जी, मैं ना हिंदू परस्त हूं ना मुसलमान परस्त हूं, मैं इंसानियत परस्त हूं।
जी।
और इंसा, इंसानियत ही सनातन परंपराओं का पर आधारित हमारा धर्म है।
जी।
तो इस ये जो है, इस मामले में ये मुझे बदनाम करने में सफल हो गए हैं और मुझे उसकी चिंता भी नहीं है।
जी।
मेरे ऊपर कई बार इन लोगों ने मानहानि के दावे किए और ये भी एक अजीब बात है कि चार पांच मानहानि के दावे इन्होंने मुझ पर किए हुए हैं आरएसएस ने।
जी। जी।
एक मानहानि का दावा एमआईएम ने मेरे खिलाफ हैदराबाद में किया हुआ है।
जी।
एक मानहानि का दावा मेरे खिलाफ बाबा रामदेव ने किया हुआ है।
जी।
ये वो सब लोग हैं जो जो कि इस देश में झूठ को अपना एक प्रमुख एक रणनीति बनाकर ही ये राजनीति करते हैं।
जी।
और
आपने बड़ी ईमानदारी से माना कि ये सफल हो गए हैं आपको बदनाम करने के लिए, लेकिन Digvijaya Singh जैसा कुशल राजनीतिज्ञ, जिसे आधुनिक चाणक्य भी कई लोग करार देते हैं, वो विफल कैसे हो गया अपनी वास्तविक छवि को जनता के बीच बनाए रखने में? कहां चूक गए दिग्विजय?
पहली बात तो ये है कि आप मुझे चाणक्य कहकर हमारे आदर्श चाणक्य को, को बदनाम ना करें।
जी।
मेरा कोई लेना देना नहीं है और मैं उनकी पैरों की धूल के लायक भी नहीं हूं।
जी।
लेकिन इतना जरूर है, जरूर जरूर कहना चाहूंगा कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पहले अपना जब ट्रेनिंग देता था तो वो अफवाह फैलाने की भी ट्रेनिंग इनको दी जाती है, झूठ फैलाने की भी ट्रेनिंग को दी जाती है।
जी। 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 जी।
और ये कि फासिज्म कैरेक्टर का एक मूल मंत्र है।
जी।
आप गोएबल्स को क्यों भूल जाते हैं जिसने हिटलर को कहां से कहां पहुंचाया और फिर उनकी क्या गति हुई।
जी।
तो वही पहले तो इनको चलता था कि चवन्नी चल गई, खोटी चवन्नी चल गई, चल गई, चल गई, चल गई, और आखिर बताते गोली चल गई।
जी।
अब अब उस का जो माहौल था उस समय व्हाट्सएप नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था, वो अस्त्र तो अब इतना इनका खतरनाक हो गया है, लीथल हो गया है कि सोशल मीडिया पर तो ये किसी को क्या बना दें, पंडित जवाहरलाल नेहरू को मुसलमान बना दें, Digvijaya Singh को राष्ट्रद्रोही बना दे, तो और मोदी को भगवानों भगवान समस्त भगवान के नेता बना दे।
जी। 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 जी।
ये सोशल मीडिया का ये प्रताप है जिससे मुझे बदनामी मिली है।
सोशल मीडिया का ये प्रताप है, पर सोशल मीडिया के सबसे बड़े खिलाड़ी, आपको अपने आप को चाणक्य कहने पर ऐतराज है, पर आपने जिस तरीके की सफलताएं अतीत में ली उसके कारण से लोग करार देते हैं, मैंने नहीं कहा लोग कहते हैं, पर वैसे ही सोशल मीडिया को लेकर आप बात कर रहे हैं, पर सोशल मीडिया के सबसे बड़े खिलाड़ी तो आप ही हैं। हर सुबह एक ट्वीट के साथ में तो सारे मीडिया जगत की शुरुआत Digvijaya Singh के साथ होती है, और उस सोशल मीडिया को आप जिम्मेदार ठहरा रहे हैं अपने आप को बदनाम करने के संदर्भ में, विरोधाभास है।
विरोधाभास बिल्कुल नहीं है।
जी।
मैं तो अपनी बात कहता हूं, लेकिन वो जो सपोर्टिव जो एक एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए सच्चाई को जनता के सामने रखने का, उसमें हमारी कहीं कमजोरी है जिसमें कमी हो जाती है, जिसकी वजह से झूठ फैलाने वालों को बात सही हो जाती है और हम लोग सच्चाई फैलाने वाले लोग झूठे साबित हो जाते हैं।
जी। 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 पर सवाल इस बात का है दिग्विजय जी आपसे कि आप प्रदेश congress के अध्यक्ष रहे, 10 साल मुख्यमंत्री रहे, 15 साल राष्ट्रीय महासचिव रहे। बदलती परिस्थितियों के साथ अपनी पार्टी में वो तंत्र क्यों नहीं दे पाए जो इन परिस्थितियों का मुकाबला कर पाता? ये केवल congress की विफलता नहीं है। जिस विचार को लेकर आप बात करते हैं, ऐसे में तो देश खतरे में है और उस खतरे से बचा पाने में आप लोग नाकाम रह रहे हैं। मानते हैं अपनी नाकामी?
निश्चित तौर पर देश खतरे में है और आर्थिक संकट से जो हम लोग गुजर रहे हैं, वाकई में जो एक एक बात राहुल गांधी जी ने कही थी, चाहे कोरोना वायरस की बात हो, चाहे चीन का विषय हो, एक एक बात जो उन्होंने कही थी वो एक एक बात साबित हुई है।
जी। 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 जी।
आज यदि जो हमारा सुझाव था कि जो हमारे इलेक्शन मैनिफेस्टो में न्याय योजना हमने कहा कि आप इसको लागू कर दीजिए, हर परिवार के खाते में साढ़े सात हजार रुपए गरीब परिवार के खाते में आप डलवा दीजिए, उससे आर्थिक व्यवस्था में सुधार अपने आप होगा।
जी।
क्योंकि आज डिमांड, अ, की कमी है, सप्लाई की कमी नहीं है।
जी।
और यही बात नोबेल प्राइज अर्थशास्त्री, अ, जो हैं वो इसी बात को कह रहे हैं।
जी।
जितने भी वेल नाउ वेल, अ, जो वेल नोन, अ, अर्थशास्त्री वो भी इसी बात को कह रहे हैं कि लोगों के हाथ में जब तक आप पैसा नहीं दीजिएगा तब तक आपकी इकोनॉमी में सुधार नहीं होगा।
जी।
आज दिक्कत यह है कि लोगों के पास, अ, डिमांड की कमी नहीं है, डिमांड है लेकिन परचेजिंग पावर नहीं है, और यही कारण है जिसकी वजह से आज रिसेशन और मंदी पूरे देश में फैली हुई है।
जी। जी। एक आखिरी सवाल।
मैं आपको एक बात बताता हूं, एक बार मैंने, मैंने, अ, स्वर्गीय धीरूभाई अंबानी जी से पूछा कि आप एक बात बताइए जिससे कि भारत की अर्थनीति, अर्थव्यवस्था सुधर सकती है।
जी। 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 जी।
उसने कहा कि किसान और मजदूर के हाथ में परचेजिंग पावर दे दीजिए, अपने आप देश उन्नति कर लेगा।
जी।
और ये बात वो व्यक्ति कह रहा था जो कि आज सबसे बड़ा कॉरपोरेट लीडर रहा है आजाद भारत का।
जी।
तो जब तक परचेजिंग अथॉरिटी, जब परचेजिंग पावर आप लोगों को गरीब के और किसान के हाथ में नहीं देंगे तो देश कैसे तरक्की करेगा?
जी।
लगभग पैंसठ से सत्तर प्रतिशत लोग आज गांव में रहते हैं।
जी।
जीडीपी हमारा कम होता जा रहा है खेती का, मजदूरी नहीं मिल पा रही है।
जी। जी।
महात्मा नरेगा जिसको कि, अ, हिस्टोरिकल ब्लंडर कहा जा, कहा, कहते थे हमारे नरेंद्र मोदी जी, आज उस महात्मा गांधी नरेगा को ही के माध्यम से ही लोगों को रोजगार दिलाने का प्रयास कर रहे हैं।
जी। जी।
लेकिन जमीन पर कोई हालात दूसरे हैं, मशीनों से काम हो रहा है महात्मा गांधी नरेगा का, और उसमें अधिकारी कर्मचारी और कुछ भ्रष्ट नेता कमा रहे हैं, और जिनको मजदूरी मिलना चाहिए उनको मजदूरी नहीं मिल रही है।
जी। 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 काफी गंभीर किस्म का आरोप आपने मनरेगा के संदर्भ में लगाया, लेकिन मैं राष्ट्रीय राजनीति को लेकर दो प्रश्न आपसे करता हूं, फिर madhya pradesh की राजनीति पर बात करूंगा।
एक सवाल तो congress पार्टी को लेके यह है कि congress पार्टी ऐसी कठिन परिस्थितियों में भी अंतरिम अध्यक्ष से काम चला रही है। सोनिया गांधी जी खराब सेहत के बावजूद भी अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर कार्यरत हैं। क्या Digvijaya Singh महसूस नहीं करते हैं कि congress को एक पूर्णकालिक अध्यक्ष मिलना चाहिए? और जिस प्रकार के परिवारवाद के आरोपों से घेर दिया गया है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, तो गांधी परिवार से बाहर भी विकल्पों पर विचार होना चाहिए और कोई चेहरा निकल कर आना चाहिए। या congress इतनी पुरानी पार्टी एक नेता नहीं निकाल पा रही गांधी परिवार से बाहर जो इस पार्टी का ऐसे कठिन समय में नेतृत्व दे सके?
जब भी मुझसे हिमांशु जी कोई प्रश्न पूछता है तो मैं एक ही बात उनसे कहता हूं कि आपको यदि इतनी चिंता है तो congress के सदस्य बन जाइए और सदस्य बनने के बाद congress पार्टी में चुनाव लड़िए।
जी। जी। जी।
संगठन के चुनाव तो होते हैं, उसमें चुनाव लड़िए, अपनी बात कहिए।
जी।
बाहर रहकर हमारी पार्टी को सुधारने का आप क्यों इतना परेशान होते हैं? हम लोग सुधार लेंगे।
जी। बहरहाल मेरा सवाल था अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर सोनिया गांधी की मौजूदगी और क्या पूर्णकालिक अध्यक्ष की जरूरत। आपका मानना है कि इसके संदर्भ में किसी उत्तर की अपेक्षा जनता को नहीं करनी चाहिए? यह गुनाह है कि हम congress के सदस्य नहीं है, इसलिए सवाल पूछना जायज नहीं है।
जनता को मालूम है कि सोनिया गांधी जी हमारी सम्मानित अध्यक्ष हैं, इसमें किसी को आपत्ति है क्या?
जी। जी। अंतरिम अध्यक्ष हैं, इसलिए सवाल है कि पूर्णकालिक अध्यक्ष मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए?
congress के संविधान में कोई अंतरिम अध्यक्ष होता ही नहीं है, अध्यक्ष ही होता है।
जी। एक आखिरी सवाल राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में, मौजूदा परिस्थितियों में नरेंद्र मोदी जिस प्रकार से देश का नेतृत्व कर रहे हैं, चाहे वह कोविड संकट के चलते उत्पन्न परिस्थितियां हैं और चाहे चीन की सीमा पर हो रहा विवाद, उनके निपटने के तौर तरीकों को Digvijaya Singh किस नजरिए से देखते हैं?
नरेंद्र मोदी जी इस देश के आजादी के बाद के सबसे असफल प्रधानमंत्री साबित हो रहे हैं और होंगे भी।
जी।
अर्थव्यवस्था चौपट है, विदेश नीति आज जितने पड़ोसी राज्य हैं सब हमसे नाराज हैं। कौन से क्षेत्र में सफल हुए मैं जानना चाहता हूं।
जी।
तो आज इस हालात में चाहे कोविड की बात हो, चाहे चीन के विषय में बात हो, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि नरेंद्र मोदी जी चाइना का नाम लेने से क्यों डरते हैं, क्यों घबराते हैं?
जी।
ऐसा कौन सा दबाव है उनके ऊपर? जिस देश के राष्ट्रपति के साथ वो साबरमती के, के तट पर झूला झूले हैं, जो अपने आप को उनका बहुत निकट का मित्र मानते हैं, चाइना के साथ, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ आरएसएस जाके बातचीत करती है, भारतीय जनता पार्टी का डेलीगेशन जाके उनके साथ चर्चा करता है, स्ट्रेटेजीज तय करते हैं, ऑर्गेनाइज जाती हैं, तो फिर इसमें स्वीकार करना चाहिए कि हाँ हमारी दोस्ती है।
जी। जी।
अब आपने टिकटॉक तो बंद कर दिया, तो टिकटॉक पहले जो पाकिस्तान के खिलाफ तो मिसाइल की स्ट्राइक होती थी, आज डिजिटल स्ट्राइक से आप खुश हैं और वहां चाइना की आर्मी पीएलए जो है हमारी भारत की सीमा पर बैठी हुई है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, रक्षा मंत्री जी कह रहे हैं, विदेश मंत्री जी कह रहे हैं, आर्मी के जनरल के साथ डिस्कशन हो रहे हैं।
जी। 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 जी।
और अगर चीन की सेना हमारे सीमा में उन्होंने प्रवेश ही नहीं किया तो हमारे निहत्थे बीस जो लोग सैनिक और हमारे अफसर माने मार श्री बाबू कर्नल बाबू मारे गए, तो आखिर वो कहां मारे गए?
जी। जी।
हमारी खुद के जमीन भूमि में कि चीन की भूमि में कहां मारे गए, किसने मारे, क्यों मारे?
जी।
दस लोग जो जो सैनिक बंदी बना लिए गए थे उनको बाद में छोड़ा गया।
जी।
ये कौन लोग थे, किन्होंने वहां भेजा और कैसे गए और कैसे पकड़े गए, इसके बारे में स्पष्टीकरण तो दें।
बड़ा स्पष्ट तौर पर Digvijaya Singh जी का मानना है कि आजाद भारत के सबसे विफल प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी साबित हो रहे हैं और आगे भी साबित होंगे। बहरहाल आपका कार्यक्षेत्र, आपका गृह प्रदेश madhya pradesh के लोगों भी कुछ बात आपसे करनी है। सबसे पहले तो जानने का विषय यही है कि 15 साल के निरंतर संघर्ष के बाद congress पार्टी जैसे तैसे सत्ता में आई थी madhya pradesh के, 15 महीने में ही धराशायी हो गई। किसको दोषी मानते हैं, अपनी पार्टी को या एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी पर ही ठीकरा फोड़ेंगे आप?
हिमांशु जी, जनमत तो हमको मिला था
जी।
जनमत तो हमको मिला था
जी।
किसी को उम्मीद नहीं थी कि हमारे जो जनप्रतिनिधि जो चुनकर आए हैं वो बिक जाएंगे।
जी।
हमें उम्मीद नहीं थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, जिनको कि इतना सम्मान congress पार्टी ने दिया, वे खुद भारतीय जनता पार्टी में चले जाएंगे।
जी। जी।
आखिर स्वर्गीय श्रीमद माधवराव जी सिंधिया को क्या नहीं दिया congress पार्टी ने?
जी।
और आज हम उनके याद करते हैं, बड़ी सक्रियता से और बड़े सफलता से उन्होंने congress के लीडर के रूप में पूरे देश में अपनी छवि बनाई थी और स्थान बनाया था।
जी।
और वही अवसर दिया गया था ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को।
जी।
16 साल में जो वो जब से वे उन्होंने congress में प्रवेश किया और उन्होंने congress छोड़ी, इन 16 साल में उन्हें क्या नहीं मिला?
जी।
संसद का पद, उसके बाद मंत्रिमंडल में, केंद्रीय मंत्रिमंडल में सम्मान,
जी।
ऑल इंडिया congress कमेटी के महामंत्री और एक, एक उभरते हुए नेता के रूप में हमेशा ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को देखा जाता था।
जी।
तो ऐसा, ऐसा क्या हो गया समझ में नहीं आया कि जिसकी वजह से सिंधिया जी को भारतीय जनता पार्टी में जाना पड़ा।
जी।
ये तो, ये तो मैं अभी उसमें इतना ही कह सकता हूं कि इतिहास ही बताएगा कि कौन सही था कौन गलत था, लेकिन हमें कभी उम्मीद नहीं थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी सोनिया गांधी और गांधी परिवार के जिनके निकटतम संबंध थे उनसे वो धोखा देकर भाजपा में शामिल हो जाएंगे और उस पार्टी में शामिल होंगे जिसने एक साल पहले उन्हें डेढ़ लाख वोट से हराया था और जिसके बारे में आप भाषण देख लीजिए, शिवराज सिंह चौहान के भाषण, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के भाषण और साथ में हमारे जो स्वयं सिंधिया जी के भाषण, वो शिवराज को कहते थे, शिवराज आपके हाथ खून से रंगे हुए हैं।
जी। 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 जी।
अब जिसके हाथ खून से रंगे हों उसका ही आप साथ दे रहे हैं, ये कौन सी राजनीति है?
जी। पर मेरा सवाल दिग्विजय जी आपसे यही जानने के लिए है कि जिनके हाथ खून से रंगे बताते थे ज्योतिरादित्य सिंधिया, उन्हें इस कदर मजबूर आपकी पार्टी ने कैसे कर दिया कि वो उनसे हाथ मिलाने के लिए तो तैयार हो गए पर आपके साथ रहने के लिए तैयार नहीं हुए? क्या किए आप लोग ऐसा उनके साथ जिसके कारण से हालात यहां तक पहुंचे?
हिमांशु जी, मजबूरी नहीं, अति महत्वाकांक्षा है।
जी।
अति महत्वाकांक्षा, ये मजबूरी नहीं,
जी, ये मजबूरी नहीं, ये अति महत्वाकांक्षा है। लेकिन आपसे जो जानने का विषय है, हमने उन तमाम 22 बागी विधायकों से बातचीत की सिलसिलेवार कि ऐसा क्यों हुआ। अपवाद स्वरूप कुछ लोगों को छोड़ के सब एक बात कहते थे कि Digvijaya Singh जी का बड़ा दखल था। Digvijaya Singh जी इस आरोप को स्वीकारते हैं? सरकार में क्या भूमिका थी आपकी?
जो व्यक्ति ये आरोप लगाता है वो कमलनाथ जी के व्यक्तित्व को नहीं जानता।
जी।
कमलनाथ जी को लोग बुलडोजर कहते हैं हमारी पार्टी में हम लोग।
जी।
वो एक ऐसे व्यक्ति हैं, वो अपने मन के राजा हैं, वो किसी की बात नहीं सुनते, जो उनके मन में है वो करते हैं।
जी। जी।
और ये 40 साल से हम लोगों का रिश्ता रहा है और मैं जितना जानता हूं कमलनाथ जी को, शायद हिमांशु जी आप नहीं जानते होंगे, और ये भारतीय जनता पार्टी के विधायक जो लोग जो ये आरोप मुझ पे लगा रही है नहीं जानते।
जी।
Digvijaya Singh ने कभी हस्तक्षेप नहीं किया।
जी।
जब तक राय नहीं मांगी गई तब तक मैंने उनको कोई राय नहीं दी, क्योंकि हमें पूरी उनकी सक्षमता पर, कमलनाथ जी की सक्षमता पर पूरा भरोसा था, है और रहेगा।
जी। पर सवाल इस बात का है कि Digvijaya Singh जो इतनी बड़ी हैसियत के नेता हैं, कमलनाथ मंत्रिमंडल में ही एक सदस्य हैं, उमंग सिंघार हुआ करते थे, अभी भी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव हैं। Digvijaya Singh के संदर्भ में जैसे आरोप उन्होंने लगाए, वैसे तो भाजपा ने भी आज तक आप पर नहीं लगाए। आपके संदर्भ में मुस्लिम परस्त होने का, हिंदू विरोधी होने का तो आरोप लगा, पर आप शराब माफिया हैं, रेत माफिया हैं, ऐसे आरोप कभी भाजपा से हमने सुने नहीं थे। पर कमलनाथ सरकार के एक जिम्मेदार मंत्री उमंग सिंघार ने खुलेआम ये आरोप लगाए। ना मंत्रिमंडल के संदर्भ में कोई कार्रवाई हुई, ना congress पार्टी के स्तर पर। क्या था ये?
ये तो उमंग सिंघार से पूछिए और कमलनाथ जी से पूछिए।
आप इतने बड़े नेता हैं, आपके संदर्भ में इतनी बड़ी बात कही, भाजपा जरा सा बोलती है, आप दुनिया भर के बयान दे देते हैं, अदालत में शिकायत करने भी चले जाते हैं, और आपकी पार्टी के आपसे कनिष्ठ नेता ने इतनी बड़ी बात बोल दी, आपको माफिया करार दे दिया, आप कुछ भी नहीं किए और कुछ चाहते भी नहीं है।
आप भूल जाते हैं हिमांशु, आप भूल जाते हैं हिमांशु जी, मैं एक समर्पित अनुशासित congress का सिपाही हूं और कोई बात नहीं कहूंगा जिससे मेरी पार्टी को कहीं नुकसान हो या वो अनुशासनहीनता की परिधि में आता हो।
जी। जी।
इसलिए जो कुछ मुझे कहना था मैंने अपने पार्टी में कहा, उससे ज्यादा मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। ऐसा है, ये उमंग के बारे में जो आप कह रहे हैं, उमंग जो है ये मेरे एक बच्चे के उम्र का है, उससे मेरा कोई झगड़ा नहीं है।
जी। जी। जी।
हो सकता है किसी कारण से उसने कहा हो, मुझे उसमें आ, मैं तो कहता हूं हमेशा, मैं तो पंचिंग बैग हूं, जिसको आके घुसा मारना है घुसा मार के चला जाए, मैं वहीं का वहीं वापस खड़ा रहूंगा।
जी। मैं वही का वही जी।
मैं कभी मैं और मैं कभी मैं कभी इसका वार और पलटवार करने की मेरी आदत में ही शुमार नहीं।
अच्छा, दो विरोधाभासी बयान आपको सुनाता हूं। एक बिसाहूलाल सिंह का है, एक एंदल सिंह कंसाना का है। दोनों आपके पुराने साथी रहे, आपके मंत्रिमंडल का हिस्सा रहे। एंदल सिंह कंसाना का कहना यह था, अगर Digvijaya Singh जी की चलती तो मैं कमलनाथ मंत्रिमंडल का हिस्सा जरूर होता। और बिसाहूलाल सिंह जी का यह कहना था कि Digvijaya Singh की चली इसीलिए मैं मंत्रिमंडल का हिस्सा नहीं बना।
सच क्या है?
दोनों मेरे मित्र रहे हैं और मुझे इस बात का दुख है कि वे मंत्रिमंडल में नहीं आ पाए, क्योंकि दोनों को मंत्रिमंडल में लिया जाना चाहिए था।
जी।
अब इसमें मंत्रिमंडल मेरे दस्तखत से तो बनता नहीं था, मुख्यमंत्री बनाते हैं।
जी।
तो अब इस बारे में मैं इतना ही कह सकता हूं कि दोनों को मंत्रिमंडल में लेना चाहिए था।
मैं आपसे एक सवाल करता हूं, आप क्या हर सवाल के संदर्भ में थोड़ी सुविधा का रास्ता ले रहे हैं। आपने 10 साल मुख्यमंत्री के तौर पर काम किया, अंठानवे के चुनाव के बाद में बसपा congress में विलीन होते हुए हमने देखी बड़ी संख्या के आधार पर। कमलनाथ जी जिस सरकार का नेतृत्व कर रहे थे, स्पष्ट बहुमत के संदर्भ में हालात नहीं थे, नाजुक सरकार थी। क्या आप मानते हैं कहीं ना कहीं कमलनाथ चूक गए? सरकार को बनाए रखने, बचाए रखने के लिए जो कुशलता दिखानी थी वो उन्होंने नहीं दिखाई?
ये सब बातें तो इतना ही मैं कह सकता हूं कि ना कमलनाथ जी को, ना मुझे, ना congress पार्टी के हमारे अध्यक्ष जी और, और सीनियर लीडर्स को ये भरोसा था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया congress छोड़ के और भाजपा में चले जाएंगे, ये किसी को भरोसा नहीं था।
जी। जी। जी।
हमें अटूट विश्वास, विश्वास था ज्योतिरादित्य सिंधिया जी पर कि वे ऐसा नहीं करेंगे।
जी।
हाँ, छोटी मोटी दिक्कतें होती हैं, छोटे मोटे इश्यूज आते हैं, लेकिन अगर राजनीति आप करते हैं तो वैचारिक राजनीति करते हैं, वैचारिक आधार पर, विचार के आधार पर आप राजनीति करते हैं। आप एक आदर्श राजनीतिक हम आपको मानते रहे तो आप, आप जिस पार्टी के विरोध में आपने झंडा उठा के चुनाव लड़ा, जिस पार्टी के विचार का आपने संसद में और संसद के बाहर विरोध किया और डटकर विरोध किया, आप उसी के साथ आप हो जाते हैं।
जी। जी। जी।
किसको उम्मीद थी?
जी। किसको उम्मीद थी ये आपका कहना है, लेकिन आपसे जानना यह है कि आपने अति महत्वाकांक्षा करार दिया ज्योतिरादित्य सिंधिया के फैसले के पीछे, पर कमलनाथ जी जो इतने अनुभवी राजनेता हैं, अनगिनत वर्ष तक केंद्रीय मंत्री रहे, मुख्यमंत्री बने, मुख्यमंत्री बनने के बाद भी अध्यक्ष पद नहीं छोड़ा, इसको क्या समझा जाए, इसको क्या कहेंगे? और ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं कि आपके एक और मित्र हैं विवेक तन्खा जी, बुद्धिजीवी हैं, कुशाग्र हैं, उन्होंने एक बड़ा कारण माना कि दोनों पद एक व्यक्ति के पास बने रहने के कारण ये परिस्थितियां बनी। सहमत है?
इसको अध्यक्ष बनाना, बनाए रखना, हटाना, ये ऑल इंडिया congress कमेटी के क्षेत्राधिकार की बात है। और ये कमलनाथ जी बने रहना चाहते थे या नहीं बना रहना चाहते थे, ये मैं इस मामले में कुछ नहीं कहना चाहता। इतना मैं जानता हूं कि प्रदेश congress के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति और उनको अगर कोई दूसरी जिम्मेदारी देनी है या उनके पास कोई और जिम्मेदारी है तो किसी और अन्य व्यक्ति को अध्यक्ष बनाने का अधिकार उस व्यक्ति का नहीं होता है, उस अधिक, वो अधिकार ऑल इंडिया congress कमेटी के अध्यक्ष का होता है।
लेकिन विवेक तन्खा जी ने जो ये बात कही कि अध्यक्ष और मुख्यमंत्री अलग होता तो ये नौबत नहीं आती, इस पर टिप्पणी करेंगे Digvijaya Singh?
आप जानते हैं कि मैं पब्लिकली पार्टी के बारे में कोई टिप्पणी नहीं करता।
वर्तमान के संदर्भ में अध्यक्ष की जरूरत महसूस करते हैं तर अभी भी वही स्थिति है, दूध का जला छाछ पी पी का पूछ, पीता है। अभी की जो स्थिति है ना नेता प्रतिपक्ष और प्रदेश अध्यक्ष के संदर्भ में भी वही स्थिति बनी हुई है। किसी फैसले की जरूरत महसूस करते हैं Digvijaya Singh, या इसके संदर्भ में भी बंद कमरे में ही उम्मीद करें Digvijaya Singh जी की राय को जानने के लिए?
नेता प्रतिपक्ष में कहीं कोई विवाद नहीं है या कोई विषय नहीं है, कोई कोई इसमें संशय नहीं है।
जी।
कमलनाथ जी चुने हुए विधायक दल के नेता हैं, चाहे वो मुख्यमंत्री रहे या ना रहे, सर्व सर्वानुमति से चुने हुए वे congress हमारे विधायक दल के नेता हैं।
जी।
जहां तक अध्यक्ष पद का सवाल है, अध्यक्ष पद की चुनाव में अध्यक्ष पद के लिए या तो चुनाव होता है या मनोनयन होता है।
जी।
वे वे मनोनीत प्रदेश congress के अध्यक्ष हैं और मनोनीत अध्यक्ष को रखना या हटाना ये निर्णय अखिल भारतीय congress कमेटी के वर्किंग कमेटी और congress पार्टी के अध्यक्ष का होता है, तो उन पर छोड़ दीजिए ये, ये प्रश्न।
चलिए, आपने जो कहा उस पर सवाल कर लेता हूं। जिस समय बात चल रही थी सत्ता में रहते हुए प्रदेश अध्यक्ष की, Digvijaya Singh जी ने कहा कि मैं अध्यक्ष पद की दौड़ में नहीं हूं। जानना यह है, जिस Digvijaya Singh को हम लोगों ने सत्ता में congress को लाते हुए देखा था, जब नब्बे के चुनाव में congress अपदस्थ हुई थी, उसके बाद एक संघर्ष आपका देखा, आपकी जीवटता को देखा, आपकी जिजीविषा को देखा और उन्नीस सौ तिरानवे में congress की सत्ता में वापसी को देखा। समय के साथ इतना थक गए Digvijaya Singh की जिम्मेदारी लेने से इंकार कर दिया।
देखिए, जो व्यक्ति तीन हजार एक सौ किलोमीटर चल ले उससे थकान तो नहीं होती, आप जानते हो। और आप खुद मेरे साथ आए थे, बड़ी कृपा की थी आपने नर्मदा परिक्रमा हम लोगों के साथ आए थे, और हरिभूमि को भी मैं धन्यवाद दूंगा क्योंकि बाकी सभी सभी पत्रकारों पत्र समाचार पत्रों ने ब्लैकआउट किया था, केवल हरिभूमि ने ही हमारे समाचार छापे थे।
जी।
आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो थकावट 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 तो देखिए उसे आती है जिसको थकान का अंदेशा होता है।
आपने कार्य ऐसा किया था,
मैं तो पचास साल की उम्र के बाद अपना, मेरी उम्र ही नहीं बढ़ी तो अब मैं क्या करूंगा, मेरी कहा की थकान है।
पर इंकार क्यों किया फिर?
किसने?
आपने अध्यक्ष की जिम्मेदारी लेने के संदर्भ में कि मेरे नाम पर तो विचार भी नहीं होना चाहिए, इतना क्या निर्मोह हो गए आप प्रदेश के संदर्भ में जिम्मेदारियों को लेकर?
इसलिए क्योंकि कमलनाथ जी योग्य अध्यक्ष रहे तो उनको क्यों मैं हटाऊं और हटाने की सिफारिश करूं?
आप दोनों बातों में से किसी एक बात पर तो कायम रहिए, या तो ये मानिए कि हाँ अध्यक्ष और मुख्यमंत्री एक ही रहना चाहिए, पर अगर अध्यक्ष अलग बनना है तो Digvijaya Singh क्यों नहीं?
ये सारे निर्णय Digvijaya Singh नहीं लेते हिमांशु जी।
जी।
ये निर्णय Digvijaya Singh नहीं लेते हैं। चलिए आने वाले समय को लेकर बात करें, 24 उपचुनाव, क्या संभावनाएं देख रहे हैं Digvijaya Singh के राजनीतिक अनुभव के आधार पर?
चौबीसों चुनाव में बेहद नाराजी है जनता की, इन 24 लोगों के, इन 22 लोगों के।
जी।
दो जगह तो उपचुनाव, उनकी डेथ हो गई थी तो उपचुनाव हुए हैं, तो उसके बारे में तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन इन 22, अ, चुनाव क्षेत्रों में जहां इन्होंने जनमत को धोखा लेकर गए हैं,
जी। जी।
इनमें तो निश्चित तौर पर इन विधायकों के खिलाफ बहुत माहौल है, खराब है।
जी।
लोग बाग घर घर में चर्चा है कि उन्होंने 25 से 35 करोड़ रुपए दे दिए और कोई ये मानने तैयार नहीं है कि उन्होंने पैसे नहीं दिए, तो माहौल तो खराब है।
जी। जी। जी।
अब उसे हम लोग सही ढंग से अगर उसको अपने हित में वोट डलवा लें तो चौबीसों सीटों पर जीत सकते हैं।
बड़े पैमाने पर इस समय congress का घर वापसी अभियान चल रहा है। बालेंदु शुक्ल को भी लेकर आ रहे हैं, संजू जाटव भी अभी आई हैं और भी तमाम नाम है, एक राकेश चौधरी भी उनमें से नाम है। बहुत नाराजगी आपको राकेश चौधरी के नाम से लेकर?
ना, ना, मुझे कोई नाराजगी नहीं है। देखिए ऐसा है, आप क्यों भूल जाते हैं कि मैं ही उनको वापस congress में लेके आया था जब मैं मुख्यमंत्री था, जब मैं प्रदेश congress का अध्यक्ष था, मैंने ही उनको उपचुनाव लड़वाया था और मैंने ही उनको अपने मंत्रिमंडल में लिया था।
जी। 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 जी।
लेकिन जिस दिन उन्होंने congress विधायक दल के उपनेता के रूप में, जबकि विधायक दल ने सर्वसम्मति से चार्जशीट तैयार की थी भाजपा सरकार के खिलाफ, उस समय जो उन्होंने पार्टी को धोखा दिया,
जी। जी।
उसका कोई दूसरा उदाहरण देखने को नहीं मिलता। हिमांशु जी आपके पास हो तो बता दीजिए कि कोई भी राजनीतिक दल का, उस लेजिस्लेचर पार्टी का या पार्लियामेंट्री पार्टी का डिप्टी लीडर या लीडर अविश्वास प्रस्ताव को एडमिट हो जाने के बाद चर्चा के समय ये इस प्रकार का धोखा दे, उसके साथ क्या उसको सम्मानित किया जाना चाहिए, उसको ताजपोशी कराना चाहिए, उसको या क्या करना चाहिए, बताइए।
जी। जी। जी।
आप ही बताइए, मैं आप ही से पूछता हूँ।
सवाल मेरा नहीं, सवाल तो congress पार्टी का है। और ये सवाल अगर आपको पूछना है तो आप हर बात में कहते हैं कि ये तो पार्टी पे फैसला है, राहुल गांधी जी उन्हें लेकर आए, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो अब आपके साथ नहीं रहे वो अपने मंच पर उन्हें लेके गए, काम करने के लिए राहुल गांधी ने बोला। तो ये तो सवाल आप उनसे कर सकते हैं, मैं बीच में कहां से आ गया?
जब मंच पर उन्होंने कहा था कि मैं जीवन भर और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के साथ रहूंगा, तो उस वादे का क्या हुआ?
जी। जी, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ जो वादा था उसका क्या हुआ, ये Digvijaya Singh जी का सवाल है। Digvijaya Singh जी, आपको सवाल आपके निजी तौर पर राजनीतिक जीवन को लेकर जानने का विषय यह है कि पिछले कुछ समय से आपने अपनी सक्रियता का क्षेत्र madhya pradesh रखा हुआ है।
राष्ट्रीय राजनीति से मन भर गया या वहां कोई संभावना नहीं रही?
मैं समर्पित राजनीतिक कार्यकर्ता हूं congress पार्टी का, जहां पार्टी काम देती वहां करता हूं।
जी।
अगर काम मुझे दिल्ली में अभी नहीं है, कोई आईसीसी मुझे काम नहीं है, तो पार्टी ने कोई दूसरा वहां काम दिया है, तो मैं madhya pradesh में हूं, घूम रहा हूं, जहां जा, जाना चाहता हूं चाहता हूं। अभी तीन दिन पहले एक हमारे तीन चार दिन पहले मंडला में एक एनएसयूआई के छात्र की निर्मम हत्या कर दी गई थी और उसमें बजरंग दल के नेता थे शामिल, उसमें पुलिस कुछ हालत हद तक निचला स्तर की पुलिस मिली हुई थी उसकी इतनी ही निर्मम हत्या की गई, उसको पहले गाड़ी से टक्कर मार के गिराया गया, गोली मारी गई छाती में और गाड़ी उसके शरीर पर से चढ़ा दी।
जी। जी। जी।
उसके खिलाफ हम गए और इस बात की मुझे प्रसन्नता है कि सारे अपराधी पकड़े गए।
जी।
इसी प्रकार पिपरिया में विश्व हिंदू परिषद की
जी।
वहां के जो प्रमुख हैं थे रादर रवि विश्वकर्मा, खुलेआम रेलवे अंडरब्रिज के नीचे, जिसका कि वीडियो वायरल हुआ है, भारतीय जनता पार्टी के ही बजरंग दल के लोगों ने मिलकर उनको उनकी हत्या की और कल मैं उनके परिवार से मिलके आया, उनके छोटे भाई अमित विश्वकर्मा ने खुले रूप से ये आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी का विधायक पिपरिया का और उसका जो एक जिसके यहाँ वो नौकर रहा है
जी। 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 जी।
वो जिम्मेदार है उसकी हत्या कराने में।
जी।
अब आप बताइए, ये ये जो यहाँ पे ऐसी घटनाएं हो रही हैं, अपराध बढ़ता जा रहा है, तो वहां पर मुझे सक्रिय नहीं रहना चाहिए।
जी बिल्कुल, आपकी सक्रियता के संदर्भ में, लेकिन जानने का विषय ये भी है मेरा कि आप भोपाल संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़े थे लोकसभा का, अप्रत्याशित थी आपकी भोपाल से उम्मीदवारी, उम्मीद तो ये की जा रही थी कि आप एक बार फिर राजगढ़ में ही दिखेंगे, पर जो भी परिस्थिति आप भोपाल में दिखे, पर उसके बाद से लगातार भोपाल को आपने ऐसा पकड़ा है कि प्रज्ञा ठाकुर तो दाएं बाएं भी नहीं दिखती। क्या चाह रहे हैं Digvijaya Singh?
मैंने आपसे कहा था कि जब कमलनाथ जी ने मुझसे कहा कि तुम भोपाल से चुनाव लड़ो, हमने कहा लड़ेंगे क्योंकि चुनौती स्वीकार करना मेरे मेरे आदत में है, तो मैंने कहा लड़ेंगे।
जी। जी। जी।
हालांकि मुझे मालूम था कि बहुत खराब सीट है वो उन्नीस सौ पिचासी के बाद कभी congress यहाँ से नहीं जीती और बड़े लंबे मार्जिन से चुनाव हारते हैं भोपाल से।
जी।
हमने कहा ठीक है लड़ेंगे।
जी।
मुझे ये भी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि मैं madhya pradesh की राजनीति में सन दो हज़ार तीन के बाद सत्रह तक बहुत ज्यादा सक्रिय नहीं रहा, तो भोपाल शहर को इतना विभाजित कर दिया जाएगा हिंदू मुसलमानों में, मुझे तो इसकी उम्मीद तक नहीं थी।
जी।
खैर जो भी हुआ, हम चुनाव लड़े, अच्छा चुनाव लड़े, नतीजे खिलाफ गए तो मुझे आपत्ति नहीं।
जी।
लेकिन मैंने चुनाव में कहा था कि मैं जीतूं या हारूं, मैं भोपाल संसदीय क्षेत्र में ही अब काम करूंगा।
जी।
और इसलिए हारने के दूसरे दिन बाद ही, नतीजे आने के दूसरे दिन बाद ही मैंने तय कर लिया कि मैं भोपाल संसदीय क्षेत्र में जनमानस के साथ मिलकर उनकी सेवा करूंगा। और इसीलिए मैंने अपना जो वोटर लिस्ट में नाम राघोगढ़ से गुना से हटाकर मैंने भोपाल में लिखा दिया।
जी।
तो अब मैं भोपाल में सक्रिय हूँ और लगा हूं अपने काम में।
जी।
कोरोना के वायरस के इस संकट काल में जितना भी congress पार्टी की तरफ से और कमलनाथ जी की तरफ से हमें मदद मिली है, गोविंद गोयल जी ने हमें इसमें सहयोग किया, जितेंद्र डागा जी ने हमें सहयोग किया, भूतपूर्व विधायक, और गोविंद गोयल जी हमारे कोषाध्यक्ष हैं थे अभी, तो उनके पूरा हमने राशन बांटा, पका खाना बांटा, लोगों की मदद की, जो लोग फंसे हुए थे बाहर उनको लाने के लिए हर संभव प्रयास किया और जो भी मुझसे बन सका मैंने जनता के बीच में गया और लोगों को मैंने विश्वास दिलाया कि मैं आपके साथ खड़ा हूं, जहां जरूरत पड़ेगी।
जी। जी।
अभी वहां पे मसला था हमारे भोपाल शहर में कत्ल खाना शिफ्ट करने का एक फैसला हुआ था, जबकि वहीं मॉडर्नाइजेशन कत्ल खाने का हो सकता था, लेकिन उसकी अलग, अलग राजनीति थी, उसके बारे में मैं यहाँ कुछ नहीं कहना चाहूंगा।
जी। जी।
तो जहां कत्ल खाना नया लगाया जा रहा था वहां के गांव वालों का आ, की आपत्ति थी।
जी।
मैं जाके मैंने जाके उसकी लड़ाई लड़ी और कत्ल खाना वहां पे मैंने कैंसिल करवाया।
जी।
और इस बारे का प्रयास मैं करता रहा सरकार बदलने के पहले तक कि जो वहाँ पुराने कत्ल खाना है उसका मॉडर्नाइजेशन बड़ी आसानी के साथ हो सकता है और उसके डिजाइन वगैरह प्रोजेक्ट हमने बना के भी दिए।
जी।
ऐसे ही हमारे जो भी विषय आते हैं, भोपाल विजन डॉक्यूमेंट हम लाए थे, उसके हिसाब से हम लोग आज भी काम कर रहे हैं।
जी।
कैसे भोपाल को एक आकर्षण का केंद्र बनाया जाए, टूरिज्म का केंद्र बनाया जा सके और कैसे यह अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिल सके, ये लॉजिस्टिक हब कैसे बनाया जाए, इसके बारे में कमलनाथ जी से चर्चा हुई थी। स्पोर्ट्स सिटी कैसे बनाया जाए, इस बारे में हमने चर्चा की थी और मैं निरंतर उसमें लगा हुआ हूँ।
अब आप भोपाल के जिम्मेदार नागरिक हैं, मतदाता हैं, आप बतौर नेता तो कुछ कहेंगे इसकी उम्मीद कम है मुझे, जैसे आप जवाब दे रहे हैं, पर बतौर नागरिक, बतौर मतदाता अपने क्षेत्र के वर्तमान सांसद के कामकाज को लेकर कोई टिप्पणी करना चाहेंगे Digvijaya Singh?
बिल्कुल नहीं,
इतनी क्या नाराजगी आपकी अपने सांसद से कि आप टिप्पणी लायक भी नहीं समझ रहे?
क्योंकि मुझे टिप्पणी नहीं करना।
आपको उनके संदर्भ में टिप्पणी नहीं करना। एक और सवाल आपसे करना चाहता हूं। आपने नर्मदा यात्रा की, 110 विधानसभा क्षेत्रों को आपने छुआ था उस दौरान। बड़े स्तर पर राजनीतिक समीक्षक मानते हैं कि 15 साल के बाद अगर congress सत्ता में वापस आई तो Digvijaya Singh की पदयात्रा भी एक बड़ा कारण थी, नर्मदा यात्रा। वर्तमान में जो परिस्थितियां बनी हैं, क्या हम Digvijaya Singh को एक बार फिर जनता के बीच में पदयात्रा करते हुए देखेंगे, जैसे हमने 1990 के दौर में देखा, फिर अभी 2018 में देखा? कोई उम्मीद रखें?
देखिए, मैंने पदयात्रा नहीं की थी, हाँ madhya pradesh की यात्राएं तो की थी। तो madhya pradesh की यात्रा तो बिल्कुल निश्चित तौर पे करूंगा मैं, क्योंकि madhya pradesh से मेरा लगाव है और जब तक मुझे पार्टी कोई दूसरा जिम्मेदारी नहीं सौंपती है मैं madhya pradesh का दौरा तो करता रहूंगा।
जी जी। जी।
तो जब आप प्रज्ञा ठाकुर जी के संदर्भ में कोई टिप्पणी नहीं कर रहे हैं, तो शिवराज सिंह चौहान के तीन महीने के कार्यकाल को लेकर कोई टिप्पणी करना चाहेंगे आप?
हाँ, निश्चित तौर पे करूंगा और मैंने किया भी है कि शिवराज सिंह चौहान जब जब मुख्यमंत्री बनते हैं तो नियम और कानून को ताक में रखकर वे अपने स्वार्थ के लिए सारे काम करते हैं।
जी।
और उनका भाषण भी जब हुआ था, उन्होंने यही कहा था कि हमें केंद्र सरकार, केंद्रीय नेतृत्व का निर्णय हुआ, आदेश था कि सरकार गिराओ क्योंकि ये सरकार कमलनाथ की रहती तो हमें बर्बाद कर देती।
जी। जी।
इस प्रकार के शब्द उन्होंने कहे हैं। बर्बाद कमलनाथ जी की सरकार में कौन बर्बाद हुए?
जी।
भूमाफिया, रेत, अवैध रेत खनन का माफिया। अब आप अवैध रेत खनन का तो बादशाह है शिवराज सिंह चौहान क्योंकि सबसे बड़े संरक्षक हैं।
जी।
अभी मैं आपको उदाहरण बताता हूं कि उन्हीं के चुनाव क्षेत्र में जो लगातार वहां से बुधनी क्षेत्र से चुनाव जीत रहे हैं, वहां के आदिवासी परिवार को मुआवजा मिला एक सिंचाई बांध से, उसके साढ़े चार करोड़ उनके दलालों ने एक फ्रॉड चिट फंड को दिलवा दिए कि तुम्हें छह साल में दूनी रकम हो जाएगी।
जी। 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 जी।
अब वो रकम छह साल के बाद वसूल करने गए तो उनको जेल में बंद कर दिया गया।
जी।
और उस बारे में जब मुझे मालूम पड़ा तो उसके बारे में हमने लड़ाई लड़ी, सरकार हमारी बनी और पूरा प्रयास किया, लेकिन हमें एक साल लगे, लगभग एक साल लगे उस एफआईआर को दर्ज कराने में शिवराज सिंह चौहान के बुधनी क्षेत्र में उन दलालों के खिलाफ, उस फ्रॉड कंपनी के खिलाफ जिसने साढ़े चार करोड़ लूटे थे आदिवासियों के साथ के मुआवजे का।
जी। जी।
अब इस हालात में आप देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा अवैध रेत खनन इनका जो गांव है जैत, उसके बगल में होता है।
जी। जैत, जी।
आप पता लगा लीजिए कितने डंपर उनके पास आज हैं, कितने उनके, उनके ट्रक उनके पास है, कहाँ, और अवैध रेत खनन हो रहा है कि नहीं हो रहा।
जी।
अभी देवास में थाने के एक किलोमीटर दूर पर अवैध रेत खनन पकड़ने गया डिप्टी एसपी, उसकी रेत खनन वालों ने पिटाई लगा दी,
जी।
जो कि बुधनी से लगा हुआ क्षेत्र है। तो ये तो शिवराज चौहान तो ये रेत खनन के, अवैध रेत खनन के बादशाह है, संरक्षक है।
जी। शिवराज सिंह चौहान के संदर्भ में आप हमेशा ही इतने मुखर रहे हैं, पर भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर जब मौका मिला प्रदेश के लिए नेतृत्व तय करने का, भरोसा शिवराज सिंह चौहान पर ही किया।
क्या कारण समझ में आया आपको जिस शिवराज सिंह चौहान को पंद्रह साल के बाद में शिकस्त मिली थी madhya pradesh में, मौका लगा तो फिर शिवराज सिंह चौहान ही आए। क्या कहता है आपका राजनीतिक अनुभव इसके पीछे?
हिमांशु, आप हमारे इलाके के हो, जरा नरोत्तम मिश्रा जी से पूछ लेना कि उनके दिल पे क्या गुजरी है।
जी। जी।
दतिया में माई पर क्या-क्या हवन नहीं करवाया नरोत्तम मिश्रा जी ने।
जी।
शत्रु दमन जो यज्ञ हुआ उसमें नरोत्तम मिश्रा जी को पूरी उम्मीद थी कि उन्हें प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा और अमित शाह जी के पूरे पूरे कृपा पात्र हैं।
जी। जी।
तो अब आप ये प्रश्न मुझे कहने, मुझसे पूछने के बजाय आप नरोत्तम मिश्रा जी से पूछिए।
अच्छा, आपसे पूछने लायक एक और प्रश्न है, जब आपने नरोत्तम मिश्रा जी का जिक्र किया, एक और किरदार है madhya pradesh की राजनीति में, नाम उनका कैलाश विजयवर्गीय है। जितना खराब हो सकता है कैलाश विजयवर्गीय Digvijaya Singh जी के संदर्भ में बयान देते हैं। कैलाश विजयवर्गीय के संदर्भ में जितनी कटु टिप्पणी है बड़ी सहजता से Digvijaya Singh कर देते हैं, पर दोनों ही पार्टी के अन्य नेता कहते हैं कि जैसी मित्रता इन दोनों के बीच में वैसी बड़ी दुर्लभ है। सच्चाई क्या है?
ये बात सही है कि हमारी मित्रता है और मित्रता तो विरोध के लोगों में मेरे साथ कहीं गोविंदाचार्य जी से मेरी अच्छी मित्रता हमेशा से रही है, आप जानते हैं इस बात को।
जी। जी। जी।
और शिवराज जी से भी मेरी मित्रता रही, कोई बात नहीं है, लेकिन बात कैलाश सारंग जी से मेरी मित्रता हमेशा से रही। हालांकि विश्वास सारंग जो है थोड़ा सा भटक गया है, लेकिन इतना जरूर मैं कह सकता हूं कि मेरी मित्रता भारतीय जनता पार्टी दूसरे अन्य पार्टी के लोगों से भी है, क्योंकि हमारी विचारधारा अलग हो सकती है, लेकिन कटुता हमारी राजनीति में कभी नहीं रही।
जी। जी।
और कैलाश से भी मेरा यही, मैं उसे कलाकार कहता हूँ, कलाकार है वाकई में वो, तो हमारी मित्रता उससे है।
जी। आपने शिवराज सिंह जी के संदर्भ में कहा उनसे मित्रता रही, रही या है?
देखिए, रही है। कारण यह है कि जिस प्रकार से उन्होंने जो काम शुरू किया है और जिस तरह से उन्होंने पूरे प्रदेश के साथ अन्याय स्तर नहीं मिला, अन्य प्रांतों के लोगों को रोजगार मिला, नियम और कानून इस प्रकार के बनाए कि बिना पैसा लिए दिए कोई की किसी की नियुक्ति नहीं होती थी।
जी। जी। जी।
गोंदिया के लोगों को ट्रांसपोर्ट में कांस्टेबल बना दिया गया, नियम तोड़ दिए गए, मान उसकी जो जो सीमा जो उसके थे क्वालिफिकेशन थे वो बदल दिए गए, जो महिलाओं के लिए रिजर्वेशन था उसको उसके बजाय मेल कांस्टेबल भर्ती कर ली गई, जित, जितने पद थे उससे ज्यादा भर्ती कर लिए।
जी। जी।
ये सब बातें तो इससे तो नुकसान तो यहाँ पे madhya pradesh के युवाओं के साथ हुआ ना, तो हमारी लड़ाई तो वो है,
वो लड़ाई आपकी। आखिरी दो तीन सवाल। आ, एक सवाल यह है कि जब राज्यसभा उम्मीदवारी का सवाल आया Digvijaya Singh का, तो congress में इतनी चिंता नहीं हुई जितनी ज्यादा चिंता भारतीय जनता पार्टी ने की। पहली वरीयता पे कौन हो, दूसरी वरीयता पे कौन हो, महाराज साहब वहां पर प्रथम वरीयता थे, उस पर सवाल नहीं था, पर Digvijaya Singh एक राजा को जो है वरीयता दी हुई है, इस पर सवाल था। क्यों इतना चिंता थी भाजपा को आपको लेकर?
हमेशा रहती है।
जी।
और रहने का एकमात्र कारण है कि मुझे भारतीय जनता पार्टी पचा नहीं पाती।
जी, क्या करते हैं आप भाजपा के साथ ऐसा?
उनसे पूछिए क्यों नहीं पचा पाते Digvijaya Singh को?
भाई आपने कहा कि वो मुझे पचा नहीं पाते, तो आप समझ पाए होंगे ना कि क्या आप ऐसा करते हैं जिसके कारण से इतनी परेशानी उन्हें आपसे महसूस हो रही है।
क्योंकि Digvijaya Singh इनसे डरता नहीं है।
जी,
मेरे खिलाफ ना तो कोई सीबीआई केस है, ना सीवीसी है, ना आईटी का केस है, तो इसलिए मैं क्यों डरूं इनसे?
पर madhya pradesh के थानों में तो दनादन एफआईआर हो रही है, फिर भी नहीं डर रहे आप।
काहे का डरना इनसे? जो फर्जी एफआईआर जो होगी तो मुझे क्या डर है इससे?
जी,
जो मैंने कहा है उस बात पे कायम हूं। मैंने कोई अपना बयान तो वापस लिया नहीं है।
जो आपने कहा है उस पर कायम है। एक आखिरी सवाल आपसे करता हूं Digvijaya Singh जी, आपने 1971 में congress की सदस्यता ली, श्यामाचरण शुक्ल उसमें माध्यम बने थे, ऐसा आपने खुद ही निजी बातचीत में बताया था। 50 साल से ज्यादा का राजनीतिक जीवन आपका हो गया। अब जिस दौर में आप हैं और वर्तमान में राजनीति का जो तौर तरीका आप देख रहे हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया के कदम से आप निजी तौर पर आहत हुए हैं, आपको लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। आप गोवा के प्रकरण से भी गुजरे, madhya pradesh में जो हुआ उसको लेकर भी आप निराशा जाहिर करते रहे। कहीं अपने आप को अनफिट महसूस करते हैं वर्तमान राजनीतिक दौर में? अमित शाह, नरेंद्र मोदी को लेकर भी आपके इतने आक्षेप हैं। कुल मिलाकर Digvijaya Singh को कहीं लगने लगा है कि जो राजनीति आप करते थे, जिन सिद्धांतों के लिए आप राजनीति में आए थे, अब जो कुछ हो रहा है उसके लिए आप फिट नहीं साबित हो रहे हैं?
निराशा तो एक बात पे जरूर होती है कि जितना पैसे का लेन देन अब हो गया है, जिस तरह के एक भ्रष्टाचार जो है इस बड़े पैमाने का हो गया है कि एक एक विधायक को खरीदने में 25 से 35 करोड़ रुपए खर्च करने के लिए पार्टी तैयार हो जाती है, तो ऐसा माहौल में हमारे प्रजातंत्र को कहाँ ले जाएँगे?
जी,
तो इसका तो थोड़े दिनों में हालात ऐसे हो जाएँगे कि आपको चुनाव जब होगा तो जो भी विपक्ष का उम्मीदवार है उसी को आप दे दीजिए पंद्रह बीस पच्चीस करोड़ रुपए, तो अपना फॉर्म भी विड्रॉ कर लेगा। तो इसमें चुनाव की, की जरूरत क्या है? यही क्या प्रजातंत्र है? ये चलेगा नहीं, थोड़े दिन चलेगा, अभी चल रहा है, लेकिन पैसे से राजनीति कहीं सफल हुई नहीं है।
जी।
प्रजा ही सर्वोपरि होती है। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि मोदी जी और शाह जी को मैं कहता हूँ कि छोड़िए ईवीएम को और आइए बैलेट पेपर पर मैदान में दो दो हाथ हो जाएँ तो पता पड़ जाएगा।
आखिरी सवाल है मेरा इस कार्यक्रम के अंतर्गत कि राजनीति में जो सक्रियता आपने बना रखी है, किस सपने को लेकर Digvijaya Singh, किस उम्मीद के साथ अपने आप को राजनीति में सक्रिय बनाए हुए हैं, क्या चाह रहे हैं Digvijaya Singh आने वाले समय को लेकर?
मैं इस देश से उस नफरत के बीज को उखाड़ देना चाहता हूँ जो नफरत का बीज बो दिया गया है, क्योंकि नफरत से ही हिंसा पैदा होती है और हिंसा से ही आतंकवाद को जन्म मिलता है। इसलिए मेरे आखिरी सांस तक ये लड़ाई रहेगी कि मैं इस देश में प्रेम, सद्भाव, सत्य और अहिंसा के रास्ते पर जो महात्मा गांधी ने हमको सिखाया था, जो पराम, जो जो हमारी धार्मिक परंपरा रही है, सनातनी परंपरा रही है, उसको हम देश में फिर से कायम रखें। यही मेरे आखिरी सांस तक मेरा ये प्रयास रहेगा।
धन्यवाद Digvijaya Singh जी हमसे जुड़ने के लिए, उन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए जो कहीं ना कहीं आम जनता के मन में खत बताते थे, उनके आपने जवाब दिए और जो सपना आपने उम्मीद जाहिर की है कि नफरत के बीज को आप उखाड़ फेंक देना चाहते हैं, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ में हैं कि आप अपने प्रयासों में सफल हों। बहरहाल आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। तो ये थे Digvijaya Singh जी, madhya pradesh की राजनीति का वह कद्दावर चेहरा जिसके इर्द गिर्द पिछले तीन दशक से madhya pradesh की राजनीति चल रही है। उनका सपना है कि वह इस देश में नफरत के उस बीज को उखाड़ फेंकें जिसके कारण से हमारा प्रेम, सद्भाव, आपसी भाईचारा खतरे में पड़ गया है। देखना है उनकी ये उम्मीद कितनी कारगर सिद्ध होती है। बहरहाल आज के इस कार्यक्रम में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, सदा प्रणाम।